सो हेलो बच्चों, welcome back. JEE Main 2022 June attempt में आपसे Figure of Merit पे एक सवाल पूछ लिया गया जो काफी बच्चों को परेशान किया। हालांकि ये टर्म बस आपको जानना जरूरी था। अगर आपने galvanometer के बेसिक्स को भी पढ़ा है तो आपने ये जरूर से पढ़ा होगा कि अगर आपका ये galvanometer है और आप इससे मैक्सिमम आईजी करंट पास करवा सकते हैं, ये वो आईजी करंट है जिसके लिए मैक्सिमम डिफ्लेक्शन आपको मिल जाता है। तो ये जो आईजी करंट होता है that is equal to some constant multiplied by that maximum number of deflections, right. तो इस के को ही हम लोग यहाँ पे कहते हैं Figure of Merit, right. Figure of Merit हम इसे कहते हैं। अब इसी के ऊपर आपसे यहाँ पे जेई ने ये सवाल आपसे पूछा था 25 जून शिफ्ट 2 में। सवाल में हमसे पूछता है कि if N represents actual number of deflections in a converted galvanometer of resistance capital G and shunt capital S, right. So basically यहां पे galvanometer को आमीटर में कन्वर्ट किया गया है। Then the total current I when its Figure of Merit is capital K will be how much. तो यहां पे अगर आप इसका डायग्राम बना ले, ये आपका galvanometer है और आपने इसके पैरेलल में एक रेजिस्टेंस लगा दिया है जिसे आप यहां पे शंट कह रहे हैं, ठीक है। अब यहां से आपका मैक्सिमम करंट पास कर रहा है जिसमें से आईजी जो है इसमें चल जाता है और आई माइनस आईजी जो है बच्चा इसमें चल जाता है। और अगर आप यहाँ पे इन दोनों के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस को इक्वेट करेंगे तो आप इस तरीके से जो है इक्वेशन को लिख पाएंगे I minus IG multiplied by S. अब हमें यहां से कैपिटल आई की जो है वो वैल्यू चाहिए, तो आप इसको अगर थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे तो आप इसको देख पाएंगे, ये हो जाएगा IG bracket G plus S divided by capital S. और अभी अभी मैंने आपको दिखाया था कि आईजी की वैल्यू बच्चा कितनी होती है, right. This is your Figure of Merit multiplied by N, और यहां पे आपका G plus S divided by S तो है ही, which is your option number D. तो सवाल आप देख सकते हैं कोई बहुत ज्यादा डिफिकल्ट सवाल नहीं था, लेकिन अगर फिर Figure of Merit टर्म आपको नहीं पता है तो फिर ये सवाल आपके लिए मुश्किल हो सकता है। उम्मीद करते हैं ये आपको हेल्प करेगा और इसके अलावा अपने प्रिपरेशन को अच्छे तरीके से करते रहिए फिजिक्स में चैनल के साथ। एंड एंड में अब जब आपका बहुत नजदीक आ रहा है एग्जामिनेशन तो फॉर्मुलेस को भी रिवाइज करते रहिए। हमारे दोनों फॉर्मूले मैराथन का लिंक आपको नीचे पिन कमेंट में भी मिल जाएगा। Take care, wish you best of luck.